असलाम अलेकुम दियर स्टूडेंट्स इस मौमन नभी जाफर जी स्टूडेंट्स हम बात कर रहे हैं अपने चैप नुबर सिक्साइज नुबर 6.5 के उपर इलिप्स में डिसकेशन जारी हैं अभी हम इलिप्स की जैसे कि मैंने थोड़ी डिसकेशन की प्रिवेस लेक्चर म मैं अब उसकी को भी ड्राइव करूंगा और उसकी को प्रूव करके हम देखते हैं को सब्सक्राइब के बारे में बात की गई है कहता है कि लैट एब या पॉजिटिव नंबर एंड दसी लाइज इन बिट्विन जीरो टूए फोकस आपको दिये गए एफ ऑफ माइनस सी ज सब्सक्राइब करें बाते हैं कि अगर आपके पास है है कुछ हैंसे ऐसे यहाँ पर आपके पास है जो कि-10 और ओर एफड़ेसे जो कि C 0 यह किधिवन किया गया है और यहां पर कहांँ को एक पॉइंट पी है मैंसर फूसी की बात कर रहा हूं तो तो इसाए है प्रूब आपने यह करना है कि अगर आपके पास ये गिवन हो कि र तो इसका जो लोकस है वो क्या बनेगा इसका ग्राफ क्या बनेगा तो इसको मैंने प्रूफ करना है सो इएसको मुश्कील काम नहीं यहां पे एक्स वाइए हम सुपोज कर लेता है तो एक्स की भ दिस्टेंस इसको स्क्वेर द्रूस यहां बातो कर lashob हो गया जी इसमें हम कर रहे हैं यह आ जाएगा students x square plus c square plus 2cx okay x square plus c square plus 2cx plus y square यह जार लेते हैं दो स्कूर रूट से होंगे multiplication बहुत लेंगती हो जाएगी एक को हम राइट साइड पे ले जाते हैं तो यह आ तो ए माइनस x square plus c square minus 2cx plus y square और यह उसका square root चीक हो गया अच्छाओ अब दोनों तरफ इसका square लेते हैं squaring square लिया तो यह आज़ेगा x square plus c square plus 2cx plus y square is equals to इसका square लेंगे तो 4a square plus x square plus c square minus 2cx plus y square और minus 2ab मैं इदर लिख रहो माइनस 2 और इंटू 2a तो यह आज़ेगा 4a और b हमारे पास है x square plus c square minus 2cx plus y square ठीक हो गया जी यह आगया होगे अब यहां से सीधी सीधी बात है x square x square से cancel c square c square से और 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 हमारे पास आजएगा इसको उदर लेके जाते हैं तो यह हमारे पास situation कुछ यह बन जाएगी 2cx plus 2cx 4cx 4cx बलके 4cx इदर ही रहने देते हैं y square plus y square 2y square 2y square बलके y square भी सोरी cancel हो गया y square से y square cancel और यह 2cx उस साइड पर जाएगा उदर जाके 4cx और इदर हमारे पास रह जाएगा जैस्ट 4a square और 4a square बलके 4cx minus 4a square हम इसको भी उस साइड पर ले जाते हैं 4a square और इदर हमारे पास तिरफ रह जाएगा इस इकोल सु माइनस 4a into x square plus c square minus 2cx plus y square यह आ गया लो जी यहां से 4 common लेते हैं और इसके साथ कर देते हैं तो यह आजएगा cx minus a square is equals to minus a into x square plus c square minus 2cx plus y square अब इसका एक और square लेते हैं तो इसको रूट खतम हो जाएगा squaring again squaring कर दी जब हमने तो यह आजएगा c square x square plus a4 okay c square plus x square plus a4 minus 2acx okay अच्छ जी a square cx और फिर यह आजएगा is equals to a square x square plus a square c square minus 2a square cx और प्लस a square y square यह आजएगा इसको करूं करूं सी square x square और y square भी मैं अगर इस साइट पर लेके आता हूं तो माइनस y square okay minus a square y square और माइनस 2a square cx और यह आजएगा माइनस a square x square फिर students हमारे पास आजएगा यहाँ पर माइनस a square x square minus a square c square plus 2a square cx is equals to zero कुछ इस तरह से हमारे पास जो हैं वो values यहाँ पर बन गई अच्छ जी इसमें आप देखते जाएगा अब आप यहाँ से a square x square को अलग कर लें a square common x square में से प्लस a square y square बचेगा a square x square y square के साथ अगर negative है तो उसको positive रहने देवागी सारा एक साइट पर कर लें अच्छा यह आप कुछ इस तरह से करें कि a square minus यह two a square cx देखिएगा कहीं cancel हो रहा होगा चुँकि इदर भी a square cx आना है और इदर भी a square cx है तो यह तो इससे cancel हो गया sorry यह cancellation हो गई उसके बाद आप नहीं करना है a4 और minus a square c square को करें इदर और यह मैं लेके जा रहा हूँ उस side पे तो यह आजाएगा a square x square minus c square x square यह आगया अच्छा जी उसके बाद मेरे पास इदर है a square y square ठीक हो गया इदर से a square में ले रहा हूँ common तो यह आजएगा a square minus c square इदर से मैं a square x square common ले रहा हूँ तो यह आजएगा a square minus c square into x square और plus a square y square अब मैं तारे को divide कर देता हूँ divided by a square minus c square से divide कर रहा हूँ तो यह आजएगा a square is equals to x square plus c आजएगा a square over a square minus c square और y square यह चीज़ आगई ठीक हो गया जी अब उसके बाद आप गोर कीज़ेगा as आपको बता है c square जो है वो a square minus b square के इकल होता है इसी लिए हमने इसको रखा है बलकि यहां से इसको value दे देते हैं that is b square so a square is equals to x square plus a square over b square y square अब इस a square को नीचे लेके आएं तो यह मेरे पास आजएगा one is equals to x square over यहां पिस a b square is equals to a square minus c square के अच्छा जी एक स्कूर ओबर a square होजेगा और plus y square over b square which is the required equation of ellipse ओके बच्चों जो next आपके पास आ रहा है question उसमें जो focus दिये हुए है वह है एक 001 तो और आपने same distance formula यहां पे जो c और इसको लगाया वहां पे उसकी value change कर दीजेगा तो आपका question होजेगा question number five or last question करूंगा में exercise का इसकी तरफ move करते हैं और फिर हम इंचाला थोड़ा था discussion hyperbola पर करेंगे और हम इस book chapter को wind up कर देंगे okay prove that the latest spectrum of the ellipse given that question number five given that आपके पास ellipse है x square over a square plus y square over b square is equals to one और हमने यह थाबत करना है कि जो इसमें length of latest spectrum है वो 2b square over a है तो अगर आप ellipse देखते हैं मैं यहां से अगर इसी के साथ ही उपर बना लो ellipse है यह ellipse है मेरे पास है यहां पर मैंने एक focus है जो कि सी जीरो है तो यह है ना लेटस रेक्टम है अब यहां इसको फर्स करें मैं एल नाम दे देता हूं तो इसमें जो वैल्यों है वह सी और कोई वाइवन होगा यहां पर इदर है एल डैश और है सी लेगा यहां पर ठीक हो जाएगा अच्छा यह वैल्यूस है मेरे पास और अगर मैं यहां पर थोड़ा सा गोर करूं तो मुझे अगर यह पॉइंट्स मिल जाए ना सी और वाइवन और सी और वाइटू तो मैं यहां से इन दोनों के दरम्यान जो है वो प्रूव कर सकता इसका जो डिस्टेंट्स है ओके जी बचो इसमें हम को चीय करते हैं कि हमारे पास लेटेस एक्टम मैंने आपको बता दिया क्या है इस वैल्यू को हम लेके चलते हैं सो मैं यहां पर यह बता रहूं कि सपोज अलए डैश भी दा ले अटेस एक्टम जैना एलसी वाइवन व और यह एज मैं यहां पर बताता हूँ एज एल सी वाइव नाइंग ओन द इलिप्स लाइंग ओन द इलिप्स so it must satisfy must satisfy the equation तो यह उसको satisfy करेगा so satisfy करेगा तो यह आ जाएगा c square over a square plus y1 square over b square is equals to 1 यहां से आजएगा y1 square over b square is equals to 1 minus c square over a square यह आजएगा y1 square over b square is equal to a square minus c square over a square ठीक है अच्छा जी यह मेरे पास बच्चो आजएगा y1 square over b square is equal to यह जो value है यह बन गी b square की over a square so y1 square is equal to b4 over a square और y1 is equal to plus minus b square over a तो यह point आपके पास क्या बना so l है वो बन गया c और b square over a और जो l dash है वो बन गया c minus b square over a so length of latest rectum latest rectum जो है वो उसकी जो length बन गई l l dash that is equals to the distance c minus c square plus b square over a square minus minus plus b square over a square square ठीक हो गया तो यह आजएगा 0 plus 2 b square over a square का square यह आगया 2 b square over a square और यही चीज़ हमने प्रूव करनी थी तो students उमीद है आपको यह lecture समझा जाया होगा फिर भी किसी की समय को सवाल हो तो जरूर पूछेगा जिनलगी रेड़ इसी प्रोग्राम से चैनल पर दबार में लगए तो कि तब तक लिजादी जाला हाफिज assalamualaikum झाल